दोस्तों यह देखने के बाद आपका मुंसे एक ही बाद निकलेगा दोस्तों फ्राइंग पैन में ऐसे कलर को पिगला के उसके साथ पॉटाश्यम नाइंट्रेट सुगार और वेकिंग सोडा को मिक्स कर देना है कुछ इस तरह से मिक्स करने के बाद प्लेट में आलक करके के अंदर डाल दीजिए दोस्तों बढ़ते हैं थार्ट स्टेप की तरफ कुछ मैचिस के तेली को ऐसे अलग करके आपको इसके अंदर ठीक से डाल देना है दोस्तों वीडियो को यहां तक देख लिया है तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्स्रेब करना मत भूलिए दोस्तों यह स्टेफ फॉलो करके अब जितने भी कालर स्मॉक बनाना चाहते हो अब बना सकते हो दोस्तों इसको जराने के बाद कुछ इस तरह सा कालर दौन निखल रहा है जो देखने में बहुत ही अमेजिंग लग रहा है आप कैसा लग रहा है आप कॉमेंट में जरूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करना मा दभूलिएगा